बॉल जब डालते हो तो बाउंस क्यों होता है? वो रिएक्शन देता है। तो जब हम कोई चेंज देखते हैं और हम दुख का रिएक्शन देते हैं तो क्या होगा? हम जितना उसको धकेलने की कोशिश करते हैं उतना ही वापस आता है। ये लॉ है, ये विज्ञान का सिद्धांत है कि जितनी ही फोर्स से आप किसी चीज़ को थ्रो करते हो उतने ही दुगुनी प्रतिक्रिया सामने आपको वापस होके मिलती है। ठीक है, ये सिद्धांत है। तो जब हम किसी स्थिति को अपने आप को डिफेंस करने के लिए, बचाने के लिए उन चीज़ों से हम रेजिस्ट करते हैं, हम उसे वापस भेजते हैं, हम कहते हैं ये नहीं चाहिए, दुख ना, ये वाला तो चाहिए ही नहीं मुझे, ये नहीं ही चाहिए, उतने ही फोर्स से आपके पास वापस आता है। ये सिद्धांत है। तो क्या करो, क्या करना चाहिए? हाँ, ये मान लेना चाहिए कि आया है बेटा, थोड़ा टाइम में चला जाएगा तू, हाँ बेटा रहे, पानी वानी पी, खाना वाना खा, हमारे घर में मेहमान आते चाय पानी कराते ना, है ना। शांति से जितना फोर्सफुली हम किसी दुख या किसी परिस्थिति या किसी परेशानी को हम जितना फोर्सफुली थ्रो करते हैं उतने दुगुने फोर्स से वो हमारे पीछे वापस आती है। इसलिए जब जिस समय कोई ऐसी परिस्थिति आ जाए तो टेम्परेचर हाई नहीं होना चाहिए, ना शरीर का, ना मन का, ना बुद्धि का। टेम्पर हाई नहीं करना चाहिए। शांति, हर चीज़ का सॉल्यूशन होता है। शांत और स्थिर बुद्धि जो चीज़ का निर्णय सुचारू रूप से सफलता से ले सकती है वो हिट करने से नहीं लेती। आया है कोई बात नहीं, ठंडा से पानी पियो, दो घूंट पानी पियो, दिमाग ठंडा रखो, श्वासोश्वास को धीमे करो, आप तेरा क्या इलाज कर सकते हैं बताओ। बुद्धिदाता परमात्मा है। ईश्वर की कृपा के बिना तो पता भी नहीं हिलता, बोलते हैं ना, केवल कहने की बात है, केवल कहने की बात है। अगर ऐसा है तो आपके इतने बड़े जीवन में कुछ घटित होता है तो क्या ईश्वर की कृपा नहीं है उसमें?
है, हंड्रेड परसेंट है। शायद आप ना देख सकते हो, ईश्वर को ज़्यादा अच्छा दिखता है। तो पहले तो ईश्वर की कृपा मान लो। हर चीज़ को एक्सेप्ट करना सीखना चाहिए। अगर हमारे परिवार में, हमारे घर में कोई चीज़ ऐसी घटित होती है या जो कोई हमारी बात को नहीं मानता है या जो हमारे विरुद्ध चला जाता है या कुछ ऐसी सिचुएशन आती है कि जो हमारे विपरीत हो गई, उसमें भी अच्छा है। सबसे पहले तो पॉजिटिव सोचना सीखो। कुछ सिखाने आई है क्या, कुछ समझाने आई है, पर क्या? अगर हम उस पर कंसंट्रेट करते हैं तो उसके दुख का जो फोर्स है उसी समय सत्तर से अधिक प्रतिशत कम हो जाता है। पर जब हम उसको थ्रो करते हैं ना, जब हम उसको ये करते नहीं, ये दुख है, ये नहीं आना चाहिए, ऐसा तो होना ही नहीं चाहिए, ज़रूर होएगा, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, पक्का ही होगा, और ये ऐसा ही होना चाहिए, वो नहीं होगा। इसीलिए शायद हमारे जीवन में बहुत सारी चीज़ें हम चाहते थे वो होती नहीं है, है ना, और नहीं चाहते वो सब कुछ हो जाती है, है ना। हम नहीं चाहते हैं वो सब कुछ होता है, और जो हम चाहते हैं वो कुछ नहीं होता है। एक कितने लोग मेरी बात से सहमत हो? लगभग सभी। क्यों? क्योंकि हम जो नहीं चाहते वो हमने थ्रो की हुई है और वही हमें रिटर्न मिली हुई है। इसीलिए इस सिद्धांत का आदर करो। ये ईश्वर ने बनाया हुआ सिद्धांत है कि जो जिसको जितने फोर्स से ज़्यादा फेंकेगा वो उसको उसके दोगुने फोर्स से वापस मिलेगा।